Hey everyone, welcome back to my channel Biopose. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिगार्डिंग Wilhelm Roux experiment. अब उन्होंने Wilhelm Roux ने क्या किया था, तो उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था। किसके रिलेटेड उन्होंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था? उन्होंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था Autonomous Specification के रिलेटेड। जैसे हमने हमारे पिछले वीडियो में देखा था कि Autonomous Specification बेसिकली होता क्या है, उनके प्रॉपर्टीज़ भी हमने डिस्कस कर लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखेंगी, देखी होगी तो आप I will suggest कि आप जाके वो वीडियो देखिए ताकि आपको ये जो Wilhelm Roux का एक्सपेरिमेंट है वो अच्छे से समझ में आ सके। So let's get started with Wilhelm Roux experiment. So Wilhelm Roux ने क्या किया था? सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो, अ, साइंटिस्ट थे उनका नाम था अगस्त विस्मैन। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बेसिकली एक हाइपोथेसिस पुट फॉरवर्ड की। उन्होंने कोई एक्सपेरिमेंट परफॉर्म नहीं किया था, उन्होंने बस एक हाइपोथेसिस पुट फॉरवर्ड की। अब इस हाइपोथेसिस में उन्होंने क्या बताया? सो बेसिकली उन्होंने एक फ्रॉग का एम्ब्रियो लिया। उन्होंने उनके हाइपोथेसिस में बताया कि जैसे कि फ्रॉग का एम्ब्रियो होता है, अगर उसमें जो फर्स्ट, फर्स्ट क्लीवेज होती है वो कैसी होती है, मेरीडोनल क्लीवेज। जो फर्स्ट क्लीवेज होती है फ्रॉग के एम्ब्रियो में वो कैसी होती है, मेरीडोनियल क्लीवेज। अब मेरीडोनियल क्लीवेज मतलब क्या, जैसे हमें पता है कि किसी भी एक, अ, अ, एग में एक एनिमल पोल होता है और दूसरा क्या होता है, वेजिटल पोल। सो अगर एनिमल पोल से वेजिटल पोल तक अगर डिवीजन हो रहा है, एनिमल पोल से वेजिटल पोल तक अगर डिवीजन हो रहा है, ऐसे डिवीजन को हम क्या कहते हैं, मेरीडोनल क्लीवेज। ऐसे डिवीजन को हम क्या कहते हैं, मेरीडोनल क्लीवेज। सो उन्होंने बताया कि जो फर्स्ट क्लीवेज होती है फ्रॉग के एम्ब्रियो में वो कैसी होती है, मेरीडोनल क्लीवेज। अब जब मेरीडोनल क्लीवेज हो गया तब दो टू सेल मिलेंगे हमें, two cell, two cell stage embryo मिलेगा, ये फर्स्ट सेल और एक सेकेंड सेल। अब जी अगर हमने ये दोनों सेल को सेपरेट कर दिया, अगर इन दोनों सेल्स को हमने सेपरेट कर दिया तो हमें कंप्लीट फ्रॉग नहीं मिलेगा, हमें कंप्लीट या फिर हम कह सकते हैं कि हमें कंप्लीट एम्ब्रियो नहीं मिलेगा। ये जो फर्स्ट सेल होगा इससे हाफ एम्ब्रियो, अ, फॉर्म होगा और ये जो सेकेंड सेल है उससे हाफ एम्ब्रियो फॉर्म होगा, अगर इन दोनों सेल्स को हमने अलग कर दिया तो। सो ये हाइपोथेसिस पुट फॉरवर्ड की गई थी अगस्त विस्मैन ने। बाद में साइ-, एक साइंटिस्ट आए जो एक जर्मन एम्ब्रियोलॉजिस्ट थे जिनका नाम था Wilhelm Roux. उन्होंने बत-, उन्होंने फिर डिसाइड किया कि अगर ये हाइपोथेसिस अगस्त विंसन ने पुट फॉरवर्ड की है तो हम इस पे एक्सपेरिमेंट क्यों ना करके देखें, तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। अब उन्होंने क्या किया, William Roux ने क्या किया, ये विलियम रॉक्स को बेसिकली एक जर्मन एम्ब्रियोलॉजिस्ट है। अब विलियम रॉक्स ने क्या किया, फ्रॉक का एम्ब्रियो लिया, अ, मतलब फर्टिलाइज फ्रॉक का एग लिया। अब जब उन्होंने फर्टिलाइज फ्रॉक का एग लिया, उसमें क्लीवेज होगा, क्लीवेज स्टार्ट हो जाएगा। अब जब क्लीवेज होगा, अब क्लीवेज कैसा होगा, जो फर्स्ट क्लीवेज होता है फ्रॉक के एग में वो कैसा होता है, हमने अभी देखा वो कैसा होता है, मेरीडोनियल क्लीवेज। अब जब फर्स्ट क्लीवेज होगा, बाद क्लीवेज होने के बाद हमें फिर से दो सेल्स मिलेंगे, फर्स्ट एंड सेकेंड। क्लीवेज होने के बाद तो उन्होंने क्या किया, एक हॉट नीडल ली और hot needle with the help of hot needle उन्होंने जो ये सेकेंड सेल है, उन्होंने जो ये सेकेंड सेल है उस सेकेंड सेल को डिस्ट्रॉय कर दिया with the help of hot needle. With the help of hot needle उन्होंने ये जो सेकेंड सेल है इस सेकेंड सेल को क्या कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया। अब डिस्ट्रॉय करने के बाद उन्होंने जैसे जैसे डेवलपमेंट होती गई, जब ब्लास्टुला स्टेज आया तब उन्होंने देखा कि जो हाफ पार्ट था एक का, जिस, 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 जिसे हॉट नीडल से डिस्ट्रॉय नहीं किया गया था, जिसे हॉट नीडल से डिस्ट्रॉय नहीं गया था, मतलब ये जो फर्स्ट सेल थी उसने नॉर्मल डेवलपमेंट दिखाया, नॉर्मल डेवलपमेंट दिखाया, उसमें लिविंग टिश्यू प्रेजेंट है, नॉर्मल डेवलपमेंट दिखाया। लेकिन जो सेकेंड सेल थी जिसे हमने हॉट नीडल से डिस्ट्रॉय कर दिया, उसने कोई भी डेवलपमेंट नहीं दिखाया, उसमें डेड टिश्यू प्रेजेंट है। कैसे टिश्यू प्रेजेंट है, डेड टिश्यू प्रेजेंट है। बाद में उन्होंने जब न्यूरुला स्टेज पे उन्होंने ये एम्ब्रियो देखा, जब उन्होंने न्यूरुला स्टेज पे ये एम्ब्रियो देखा तो हाफ, हाफ ही एम्ब्रियो फॉर्म हुआ उन्होंने दिखा, उन्होंने देखा कि हाफ ही एम्ब्रियो फॉर्म हुआ और जो बाकी का हाफ था, हाफ था, जो बाकी का हाफ था उस एम्ब्रियो का वो फॉर्म ही नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमने हा-, जो सेकेंड सेल, सेकेंड सेल थी वो हमने डिस्ट्रॉय कर ली थी with the help of hot needle. तो उन्होंने कंक्लूड किया कि जो अगस्ट विंसन का जो हाइपोथेसिस था, बेसिकली विलियम रॉक्स ने ये कंक्लूड किया कि जो अगस्ट विंसन का हाइपोथेसिस था कि अगर हमने दोनों सेल्स अगर हमने अलग-अलग कर दिए तो उन दोनों सेल से हाफ ऑफ एम्ब्रियो बनेगा, कंप्लीट एम्ब्रियो नहीं फॉर्म होगा। सो ये था विलियम रॉक्स का एक्सपेरिमेंट। अब उन्होंने कंक्लूजन क्या निकाले उनके ये एक्सपेरिमेंट से। सो फर्स्ट कंक्लूजन उन्होंने ये निकाला कि ये जो डेवलपमेंट है, जिन्होंने, या, उन्होंने ये देखा कि ये जो डेवलपमेंट थी वो कैसी थी, मोज़ाइक डेवलपमेंट। कैसी थी, मोज़ाइक डेवलपमेंट, मोज़ाइक डेवलपमेंट। अब उन्होंने जब ये देखा तो मोज़ाइक डेवलपमेंट बेसिकली किस में प्रेजेंट होती है, तो बेसिकली उन्होंने बताया कि Autonomous Specification जो होता है, Autonomous Specification जो होता है उसमें बेसिकली मोज़ाइक डेवलपमेंट प्रेजेंट होती है। बाद में उन्होंने कंक्लूजन निकाला कि Autonomous Specification है, स्पेसिफिकेशन में हर एक सेल की जो फेट होती है, हर एक सेल की जो फेट होती है वो कैसी होती है, डिटरमाइन होते हैं और कमिटेड होते हैं उनके फेट को लेके।
और अगर हमने कोई भी सेल डिस्ट्रॉय कर दी और उस सेल के सराउंडिंग जितने भी सेल्स होंगे वो सेल्स कंपनसेट नहीं करेंगे उस मिसिंग पार्ट को बनाने के लिए, उस मिसिंग पार्ट को बनाने के लिए, इसीलिए उसे हम क्या कहते हैं, मोज़ाइक डेवलपमेंट। और एक बात उन्होंने कंक्लूजन की थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत बार सी एस आई आर नेट के एग्जाम में पूछा गया है। उन्होंने ये बोला कि जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं, Autonomous Specification की जो सेल्स होते हैं वो उनकी जो पोटेंसी होती है, Autonomous Specification की जो सेल्स होते हैं उनकी जो पोटेंसी होती है वो कैसी होती है, इज इक्वल टू देयर, उनकी जो पोटेंसी होती है वो is equal to their fate. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, अ, याद रखना कि Autonomous Specification की जो सेल्स होते हैं, Autonomous Specification की जो सेल्स होते हैं उनकी जो पोटेंसी होती है उनकी potency is equal to their fate. ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान में रखना, बहुत बार सी एस आई आर नेट के पेपर में पूछा गया। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि Wilhelm Roux का एक्सपेरिमेंट क्या था, उन्होंने क्या कंक्लूजन्स निकाले उनके एक्सपेरिमेंट से। आने वाले वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं रिगार्डिंग कंडीशनल स्पेसिफिकेशन और कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के जो एक्सपेरिमेंट थे, किन, अ, साइंटिस्ट ने ये एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किए वो भी हम देखेंगे। एट लास्ट हम देखेंगे सिंसाइटल स्पेसिफिकेशन और उसके बाद की वीडियो में हम देखेंगे तीनों स्पेसिफिकेशन का कंपैरिजन या फिर डिफरेंसेस क्या है, डिफरेंसेस क्या है तीनों स्पेसिफिकेशन, वो हम हाँ, हमारे लास्ट वीडियो में देखेंगे। उसके बाद हम देखेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो इन तीनों स्पेसिफिकेशन के रिलेटेड आए थे, वो सारे क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेंगे। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा Wilhelm Roux का एक्सपेरिमेंट। So thank you.